जयपुर की जिला अदालत ने सिमी के तेरह सदस्यों में से बारह को आतंकी करार दिया, जबकि एक को बरी किया है। ये सभी इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स थे जो कि आतंकी संगठन इंडियन मुजाहिदीन के लिए काम करते थे। इन्होंने 2014 में एटीएस और एसओजी ने अरेस्ट किया। आतंकी करार दिए गए स्टूडेंट्स में छह सीकर के, तीन जोधपुर, एक एक जयपुर और पाली के साथ ही एक बिहार के गया का छात्र है। जिस एक स्टूडेंट को बरी किया गया वो जोधपुर का रहने वाला है। Rajasthan में सिमी की स्लीपर सेल से जुड़ा ये मामला सात साल पुराना है। दिल्ली से गिरफ्तार हुए आतंकियों से मिले इनपुट के आधार पर Rajasthan में एटीएस और एसओजी की टीम ने 2014 में जयपुर, सीकर तथा कुछ दूसरे जिलों में तेरह संदिग्ध युवकों को गिरफ्तार किया। इन पर आरोप था कि ये प्रतिबंधित संगठन सिमी से जुड़े हैं और Rajasthan में आतंकी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए बम बनाने जैसे कामों में लगे हैं। ये आतंकी फर्जी दस्तावेजों से सिम खरीदने, जिहाद के नाम पर फंड जुटाने, आतंकियों को शरण देने और बम विस्फोट के लिए रैकी करने जैसे मामलों में दोषी पाए गए हैं।